नमस्कार में अश्लिशा और राब देखरे शंखनाद न्यूज आज की हिंदी बुलेटिन में आपका स्वागत करती हूँ अगनीवीर योजना को रिव्यूव करेगी सरकार योजना में बदलाफ की तयारी सेना भर्ती के लांच किये गई अगनीपत योजना में बदलाफ की तयारी है नव निर्वाचित एंड ये सरकार ने विभिन्न मंत्र लोय को सच्चियों को जिम्मा सोपा है अगनीपत योजना के तहट चुने गए जवानों को अगनीवीर कहा जाता है दस प्रमुक मंत्रा लोय को सच्चियों को अगनीपत योजना की समिक्षा के लिए कहा गया है उन्हों यह सुजाओं भी देने होंगे कि कैसे अगनीपत योजना को और आकरशित बनाया जाए तीनों सेनाओं से अंतरिक सर्वे कर रहा है जिसमें योजना से कुछ जुड़े हुए पहलू को चिन्नित किया गया है रद नहीं करेंगे नीट पेपर ग्रेस माक्स वालों को देनी होंगी परिक्षा नीट यूजी दोजाच चोबिस की परिक्षा और उसके परिणाम को लेकर विवाज जारी है इस बीच सुप्रीम कोर्ट ने गुरुबार को अहम टिपणी के साथ कहते हुए कहा कि छात्रा को डरने की जरूरत नहीं है सुप्रीम कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई के दोरान कहा काउंसलिंग होती रहेगी और हम इस पर रोक नहीं लगा रहे है परिक्षा होते ही सब कुछ समगरस्थ होता है इसमें डरने की कोई बात नहीं है कोट ने कहा कि पूरी तरह से एजाम को रद नहीं कर सकते है खांडू ने तिसरी बार अरुणाचल के सीएं चैना मीन पर उपमुख्यमंत्री बने भाज़त नेता पेमा खांडू ने एक बार फिर अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री की रूप पे शपत ली है पूने में हुए पोर्शेकार हाथसे के मामले में अप्शरत पवार वोट के विधायक अनिल देश्मुख का बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने कहा जो पूने में हीट एंड रेन का कैस हुआ यूवक यूती की मौत होई राज्य सरकार के कुरुपा की वज़े से विशाल अगरवाल के बेटे का बलड सैंपल लिया गया जिनकी मौत होई उसकी रिपोर्ट को अलकोहल रिपोर्ट पॉसिटिव आई और विशाल अगरवाल की निगेटिव मतलब ये देखने की साजिश हो रही है कि जिनकी मौत होई वो आरोपी ठहराय जाया ऐसा आरोप कार्टोल के विधायक अनील देशमुक ने किया पूने पोर्शे का दुरगटना मामले में बड़ा खुला सा रिश्वत लेते अस्पताल में कर्मचारी का CCTV फुटेश आया सामने पूने पोलिस को CCTV फुटेश मिली है जिसमें सूसन जनर अस्पताल के कर्मचारी को रिश्वत लेते हुए दिखाया गया इस कर्मचारी पर पोर्शे का दुरगटना में शामिल किशोर चालक के रक्त में नमुने को बदलने की साजस का हिस्से का आरोप है जिसमें दोनों की मौत हो गई थी पबजी खेलते समय खोया होश पंप हाउस में गिरने से मौत हो गई नाकपूर से मोबाइल पर पबजी गेम खेलते हुए एक लड़के की तलाफ के पंप हाउस में गिरने से मौत हो गई 16 साल का पुन की तरा चहदाद पूरी अपना जन्मदीन मनाने के बाद सुभ अपने दोस्त रिशी खेमानी के साथ नाश्टा करने निकला था लेकिन दुकान बंध होते ही वह नाकपूर के अंबासरे तलाफ के पास पहुचा दरसल 11 जून को पुनलित का अपने परिवार और दोस्तों के साथ अपने 16 वा जन्मदीन मनाया राग 12 बजे केक काटने के बाद वह सुभर 4 बजे अपने दोस्तों के साथ तलाफ पर पहुचा मोबाइल पर गेम खेलने में वह इतना मग्ध हो गया कि चलते चलते अंबासरे तलाफ के पंप हाउस में से गिर गया यह देख दोस्त ने पूलिस और दमलक के विभाग को घटना की चान करे दी मौके पर पहुचे बचाव दल ने पूलकित का शर्फ बहार निकाला ओनलाइन मंगाई आइसक्रिम साथ में आई हाथ की उंगली हम सबको आइसक्रिम खाना पसंद है जिसमें हम ओनलाइन ओरडर भी मंगवाते हैं लेकिन दुम्बे के मलाड इलागे में रहने वाली एक महिला इस समय सक्त में आ गई जब उन्हें ऑनलाइन आइस्क्रीम ओर्डर की, आइस्क्रीम के कोन के अंदर इंसान की उंगली का टुकडा मिला मैला ने यम्मू आइस्क्रीम को ऑनलाइन ओर्डर किया था इस कांड के बाद उस मैला का मलाड पोलिस टेशन पहुंची क्या हुआ बहु? ठीक है मा, पर जाच के लिए हम जाएंगे कहा? वही काले आयुर्वेदिक पाइल्स हॉस्पिटल में लेकिन मा, प्रेगनेंसी में पाइल्स की दवाईयां? प्रेगनेंसी में आयुर्वेदिक दवाईयां सुरक्षित होती है